नमस्ते, welcome, good evening, स्वागत है आप सभी लोगों का। अमित, मनीषा, पूजा, गुड इवनिंग बेटा, नमस्ते। स्नेहा बेटा नमस्ते, वेरी वेरी गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। फटाफट सेशन में जुड़ते चले जाइए। कोई बात नहीं मनीषा, कोई बात नहीं बेटा। शुभम बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का। चलो मनीषा, कोई बात नहीं है बच्चे, हो जाता है। हाँ अच्युतानंद बेटा नमस्ते, वेरी वेरी गुड इवनिंग। अरे कोई बात नहीं बच्चे, कोई बात, देखो इंटेंशनली नहीं है ना, मुख्य चीज ये है कि आप जानबूझकर नहीं हुआ, नहीं पता था, फोटो नहीं लगी है, हो जाता है। अमित बेटा नमस्ते, जय श्री कृष्ण। तो कोई ऐसी बात नहीं है ना, उसके लिए सॉरी वाली कोई बात नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं है। हाँ चलो भाई, हाँ चलो भाई, तो आज हम लोग चर्चा करेंगे मुगल कालीन साहित्य। और उससे पहले, इससे पहले कि हम चर्चा आगे बढ़ाएं, बातचीत को आगे बढ़ाएं, ओहो तबीयत तबीयत ठीक है बेटा शुभम, शुभम अब तबीयत ठीक है ना, अब अब ठीक है। हाँ स्नेहा बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। मैंने नमस्ते किया था स्नेहा, ऐसा हो सकता है कि आपने न सुना हो या न सुन पाए हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभिषेक बेटा नमस्ते। चलो भाई, मैं ठीक हूँ बच्चे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। पल्ली बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। और आप सभी लोगों को, चूंकि आज भारतीय परंपरा का, भारतीय परंपरा में एक सदियों से चला आ रहा है पवित्र प्यारा सा त्यौहार, जिसे हम लोग रक्षाबंधन के नाम पर जानते हैं, तो आप सभी लोगों को मेरी ओर से रक्षाबंधन की ढेर सारे शुभकामनाएं। एक ऐसा त्यौहार इतना बढ़िया, मैं ठीक हूँ बेटा, मैं ठीक हूँ। एक ऐसा त्यौहार, एक इतना बढ़िया त्यौहार जो समाज को एक बड़ा पैगाम देता है। अलग-अलग समय पर इस त्यौहार को अलग-अलग तौर तरीके से मनाया गया। स्वदेशी आंदोलन में देखें तो ये रक्षाबंधन का त्यौहार बनता है भारतीयों की एकता को लेकर, रक्षाबंधन का त्यौहार बनता भारत के लोगों को एकीकरण को लेकर। कितना अच्छा है रक्षा और बंधन, यानी सब लोगों को जोड़ना है, परिवार के लोगों को, मित्रों को, दोस्तों को, और एक रक्षा के। हाँ अमित बेटा खूब खुश रहो, बहुत आगे बढ़ो बच्चे। पूजा बेटा नमस्ते, वेरी वेरी गुड इवनिंग। तो एक अच्छा त्यौहार है, बढ़िया त्यौहार है, और इस त्यौहार के अपने बहुत सारे अलग-अलग मायने, बहुत सारे अपने अलग-अलग मतलब हैं।
मतलब का मतलब है इनको मनाने का तरीका जो है। संदीप बेटा नमस्ते, नेहा बच्चे नमस्ते, धर्मेंद्र नमस्ते बेटा, गुड इवनिंग। ठीक, तो आप सभी लोगों को फिर से एक बार रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। और ये त्यौहार आपके जीवन में इतनी सारी खुशियां लाए कि आने वाले वर्षों में जो आप लोगों ने रक्षा सूत्र बांधकर और बंधवाते हुए जो कसम लिया हुआ है, प्रण लिया हुआ है एक दूसरे की रक्षा का, भाई बहन की रक्षा का, परिवार की रक्षा का, उसे पूर्ण करने में ईश्वर आपको ढेर सारा सफलता और शक्ति दे। रिद्धि सृष्टि बेटा नमस्ते, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत नमस्कार। और आज देखिए कितना बढ़िया अच्छा दिन है, रक्षाबंधन का तो त्यौहार है ही है, और आज हमारे रिद्धि का बर्थडे भी है भाई। पूजा बेटा नमस्ते, और हमारे रिद्धि का बर्थडे भी है, तो रिद्धि को मेरी ओर से और सबकी ओर से उनके जन्म दिवस पर ढेर सारी शुभकामनाएं। और आप अपने जीवन में तरक्की प्राप्त करें, जीवन में अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएं। हाँ, तो आज हमारे रिद्धि का बर्थडे है भाई, सब लोग जल्दी से, अरे बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। तो सब लोग जल्दी से रिद्धि को भाई एक बार उनके बर्थडे की विश कर दो, है ना, अच्छा लगता है अपने बीच के अपने एक साथी का बर्थडे है और उस बर्थडे को सेलिब्रेट करना अच्छा लगता है। चलो भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अब हम लोग अपने विषय पर आते हैं। अरे देखो बेटा सृष्टि, एक और तो तुम बोलते हो बेटा पिताश्री, और फिर दूसरी ओर बोलते हो सहायता करने के लिए धन्यवाद। ये पूरा पश्चिम नहीं हुआ बच्चे, ये पूरा पश्चिम नहीं हो गया। अब अगर मुझे पिता तुल्य मान लिया तब तो मेरा कर्तव्य है ना कि मैं आप लोगों के लिए सहायता नहीं, आप लोगों के लिए वो कार्य जो पिता के पास जिम्मेदारी के तौर पर होता है वो कर सकूं। तो उसके लिए धन्यवाद वाली कोई बात ही नहीं है बेटा, ये तो मेरा धर्म है, ये तो मेरा कर्तव्य है जो मुझे करना है, है कि नहीं? चलो तो धन्यवाद वाली कोई बात नहीं। चलो भाई, आत्मबल का विश्वास, सबको नमस्ते। और आज हम लोग चर्चा करेंगे मुगल कालीन साहित्य को लेकर। इससे पहले हम लोग ने प्राचीन कालीन साहित्य को पढ़ा, इसके बाद फिर हम लोगों ने हम लोगों ने दिल्ली सल्तनत को के साहित्य को पढ़ा था, और आज हम लोग मुगल कालीन साहित्य को पढ़ेंगे। वो इसलिए ताकि यहाँ पर ताकि यहाँ पर हम लोग अपने साहित्य के, लिटरेचर के उस पार्ट को जो अक्सर हम लोग ड्रॉप कर देते हैं, छोड़ देते हैं और परीक्षाओं में सवाल आ जाता है, ठीक है ना, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण हो जाता है। ठीक है, तो हम लोग पढ़ेंगे मुगल कालीन साहित्य को, उसके भाग एक को पढ़ेंगे। चौदह अगस्त यानी कि संडे को।
चौदह अगस्त यानी कि संडे को, और संडे को स्कॉलरशिप का टेस्ट होगा। आप सभी लोग ने लगभग लगभग पार्टिसिपेट किया ही होगा। कोशिश करिएगा उन बच्चों के लिए जिन्होंने अभी तक इस एग्ज़ाम को नहीं दिया और byjus exam prep के क्लासरूम, ऑनलाइन क्लासरूम को ज्वाइन नहीं किया है, तो इस स्कॉलरशिप टेस्ट को देकर अच्छे नंबर को प्राप्त करके वो बढ़िया सा अपने byjus exam prep को भी ज्वाइन कर लेंगे और उनकी फीस में एक अच्छा खासा भाई छूट भी मिल जाएगा। तो 14 अगस्त को पेपर है, बिना देरी किए अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। ठीक, साथ ही साथ आपके लिए एक ऑफर है और वो ऑफर है पढ़ो हक से। ठीक, अब इस ऑफर के लिए आपको करना क्या है, बस एक छोटा सा काम, जो टोल फ्री नंबर है जो कि आप लोगों को पता ही है, उस टोल फ्री नंबर पर आपको कॉल करना है। ठीक है, तो अब आपके लिए ये ऑफर जो भी होगा वो आपको बता दिया जाएगा। ठीक है ना, चलो भाई, ठीक है, चलो भाई, अब हम लोग चर्चा करते हैं अपने मुगल कालीन साहित्य को लेकर। ठीक है, मुगल कालीन साहित्य को लेकर, ताकि हम सब लोग अपनी और मतलब होता नहीं अपने प्रयासों को बढ़ा सकें, आगे कर सकें। ठीक है, चलो भाई, अब आप लोगों के स्क्रीन पर आज का पहला सवाल आ गया है। आज का पहला सवाल आ गया है। नुपुर बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। और पहला सवाल ये है कि टाड ने किस शासक को सिपाही का अंश बताया था? कर्नल टाड एक लेखक हैं और कर्नल टाड का जो रिसर्च और जो लिखावट है वो राजपूत काल पर बहुत ज़्यादा है। कर्नल टाड एक लेखक हैं जो कि जिन्होंने राजपूत काल को लेकर बहुत कुछ लिखा हुआ है। ठीक है ना, तो उन्होंने अपने एक स्टेटमेंट दिया है, एक शासक को उन्होंने कहा कि साहब उसके अंदर सिपाही का अंश भरा पड़ा हुआ है। वो व्यक्ति कौन है? राणा कुंभा है, राणा सांगा है, राणा कुंभा है, कृष्णदेव राय या बाबर? किसको कहा गया कि साहब उस शासक के अंदर सिपाही का अंश है, सिपाही का खून है, युद्ध में वो व्यक्ति अपनी पूरी निष्ठा के साथ और पूरी ताकत के साथ लड़ता है। चलिए इस सवाल का जवाब दीजिएगा भाई। बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों, वेरी गुड। संदीप बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अरुण बच्चे नमस्ते, शाबाश, वेल डन।
इसका नाम कभी नहीं सुना है? अरे क्या बात कर रहे हो बेटा, कोई बात नहीं स्नेहा, नेटवर्क का इशू है ना तो कोई दिक्कत नहीं, तुम बाद में क्लास को रिकॉर्डेड फॉर्म में देख लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो भाई, कर्नल टाड बेटा राजपूतों के बारे में बहुत कुछ लिखा है। राजपूतों की उत्पत्ति के सिद्धांत और विदेशी उत्पत्ति का जो सिद्धांत है ना राजपूतों की, वो टाड के द्वारा लिखा गया है। अब हम लोग चलते हैं बच्चे सवाल के जवाब की ओर। तो इस सवाल का जो जवाब है वो है राणा सांगा। हाँ, वो है राणा सांगा। सर्वेश बेटा नमस्ते। ठीक है, तो राणा सांगा के लिए टाड ने, मैंने देखो मेरे आ, मैंने बार बार इस बात को इशारा भी किया कि राजपूतों को लेकर राजपूतों को लेकर टाड ने राजपूतों को लेकर बहुत कुछ लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो उनके कर्नल टाड के अनुसार जो सिपाही का अंश है, जो एक महान योद्धा के अंश हैं, वो अंश आता है, हाँ ठीक, वो आता है राणा सांगा के लिए। और राणा सांगा की वीरता के बारे में मैं आपको एक और बात बता दूं, राणा सांगा का और बाबर का युद्ध हुआ था जिसे खानवा का युद्ध कहा जाता है। तो बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक बाबरी में राणा सांगा के वीरता को लेकर, ठीक है, राणा सांगा को ले के वीरता को लेकर, हाँ, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा वर्णन किया हुआ है। और अगर राजपूत लेखकों की बात करें तो राजपूत लेखकों में राजपूत लेखन कला शैली की अगर बात करें तो उसमें आपको दिखाई पड़ेगा कि राणा सांगा जो अपने युद्ध में कई सारे उन्होंने युद्ध किए, युद्ध में वो अपने शरीर का एक हाथ और एक पैर खो चुके हैं, उसके बावजूद, हाँ बिल्कुल सही कहा बेटा, खानवा का जो युद्ध हुआ है, खानवा का युद्ध ये 1527 में हुआ है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। और वो अपना एक हाथ और एक पैर खो चुके हैं, उसके बावजूद वो एक कुशल योद्धा हैं। तो बहुत कुछ वर्णन किया गया है। टाड ने भी इन्हीं सारी चीजों का उल्लेख करते हुए सिपाही के अंश के तौर पर बताया है। अगले सवाल की ओर चलते हैं बच्चे। अगला सवाल है तजकिरात उल वाकियात, एक किताब है और बड़ी प्रसिद्ध किताब है। साम्या बेटा नमस्ते, साइमा, सॉरी साम्या नहीं साइमा, साइमा बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है। चलो, तजकिरात उल वाकियात ये किताब का लेखक कौन है? इब्न खलिकान है, यूसुफ अहमद है, जौहर है, मुस्तफ़ा रूमी है।
पल्लवी बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। तो साहब इस किताब के लेखक कौन है? तज़किरात वाकियात के लेखक कौन है? इब्न खलिकान, यूसुफ अहमद, जौहर, मुस्तफ़ा रूमी। ठीक है, बहुत बढ़िया। और मुस्तफ़ा रूमी एक लेखक भी है और मुस्तफ़ा रूमी बच्चे अकबर सॉरी बाबर की सेना के एक सेनापति भी हुआ करते थे, उज्बेक सेनापति भी हुआ करते थे मुस्तफ़ा रूमी। ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो भाई शाबाश, वेल डन। और इस किताब के लेखक की अगर बात करता हूं तो इस किताब के लेखक का नाम है बच्चों जौहर, जौहर आफ्ताब। ठीक है, जौहर। और जौहर जो है वस्तुतः ये हुमायूं का नौकर है। हाँ बिल्कुल सही कहा बेटा। ठीक है, ये हुमायूं का नौकर है जिसके द्वारा ये किताब लिखी गई है। तो बहुत अच्छा आंसर किया, वेरी गुड, शाबाश बेटा। आशीष बेटा नमस्ते, संतोष बच्चे नमस्ते। चलो भाई बहुत बढ़िया। सासाराम शेरशाह सूरी का स्थल है कि नहीं, एक महान मिट्टी, महान भूमि वाला स्थल। चलो भाई चौधरी बच्चे नमस्ते, गुड इवनिंग। लक्ष्य बेटा नमस्ते। चलो अगला सवाल है मुंतखब उत तवारीख, एक किताब है मुंतखब उत तवारीख, ये किताब बदायूनी के द्वारा लिखी गई है। इस किताब में किस मुगल शासक की आलोचना की गई है? मुंतखब उत तवारीख में किस मुगल शासक की आलोचना की गई है? बाबर की, हुमायूं की, अकबर की या जहांगीर की? बदायूनी के द्वारा लिखी गई किताब है। इस किताब में किस मुगल शासक की आलोचना की गई है? बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों, वेरी गुड। चलो भाई अब हम लोग चलते हैं इसके सब जवाब की ओर। आप सभी लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया। अभिषेक बेटा नमस्ते। आप सभी लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है और वो है अकबर, बिल्कुल सही। बदायूनी एक थोड़े कंजर्वेटिव थॉट वाले व्यक्ति थे, एक जिसे कहा जाता है, राजेश बच्चे नमस्ते, एक रूढ़िवादी विचारधारा के व्यक्ति हुआ करते थे। तो अकबर के द्वारा, अकबर के द्वारा जब ढेर सारे सुधार के कार्य किए गए, जैसे उसने दास प्रथा पर पाबंदी लगाई, जैसे उसने तीर्थ यात्रा कर को समाप्त किया, जैसे उसके द्वारा जजिया कर को समाप्त किया गया, ये जो कुछ ऐसे काम है इनको लेकर बदायूनी बड़े नाराज हो गए और उन्होंने अकबर को काफी कुछ, काफी कुछ, मतलब कहते नहीं, बहुत कुछ कहा, उनकी आलोचना की और अपनी किताब में अकबर के लिए काफी कुछ बातें कहा। ठीक है।
अच्छा, तब तो बहुत बढ़िया है, तब तो पता होगा बेटा नूपुर, है कि नहीं? तो बदायूं ने अकबर की जबरदस्त आलोचना की थी, खासकर जो उसके द्वारा कुछ ऐसे सुधारे के कार्य किए गए। देखिए अकबर की अगर बात करें तो अकबर एक बहुत ही कुशल आदमी था, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझ चुका था कि भारत जैसे, हाँ बिल्कुल, भारत जैसे देश में एकमात्र धर्म को लेकर चला नहीं जा सकता। और इस बात की अगर मैं बात कहूं तो अकबर से पहले इस परंपरा को, इस बात को इल्तुतमिश भी स्वीकार कर चुका था। नरोत्तम बेटा नमस्ते। काफिर का मतलब होता है बेटा, जिसे आप कह सकते हो आ, धर्म विरोधी, एक प्रकार का काफिर का मतलब विधर्मी जिसे कहा जाता है, ठीक है। तो इस बात को इल्तुतमिश भी कह चुका था, अपने प्रधानमंत्री यातगीन से इस बात को कह चुका था कि देखो भारत जैसे देश में रहकर आप कोई भी एक धर्म, जैसे इस्लाम धर्म को लेकर चलिए और उसकी ही सिर्फ बढ़ोतरी कर दीजिए, तो ये भारत जैसे देश में संभव नहीं। आगे चलकर इस चीज को आप देखेंगे तो शेरशाह सूरी, अगर शेरशाह सूरी के भी शासनकाल को बड़े ध्यान से देखिए तो शेरशाह सूरी कंजर्वेटिव लीडर आपको नहीं मिलेगा, एक वेलफेयर थॉट वाला, एक वेलफेयर थॉट वाला आपको राजा मिलेगा शेरशाह सूरी। और जब आगे चलकर अकबर गद्दी पर बैठेगा तो अकबर भी इन सारी चीजों को जब देखता है तो वो इस निर्णय पर पहुंचता है, किसी एक धर्म विशेष को लेकर, किसी एक धर्म विशेष को लेकर चलना, उसको आगे बढ़ाना, ये भारत जैसे देश के लिए बड़ा दुष्कर और दुरूह कार्य है, ठीक है। भास्कर बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। अच्छा कविश बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। अब देखो एक सवाल आया है फतवा। फतवा बेटा एक प्रकार का धार्मिक आदेश होता है। मनीषा, फतवा एक प्रकार का धार्मिक आदेश होता है जो कि दिया जाता है, ठीक है, ठीक, जिसका मतलब होता है एक प्रकार से आप धार्मिक आदेश, इसका मतलब होता है जो इस्लामी आ, आपके मौलवी काजी लोगों के द्वारा दिया जाता है, ठीक है ना बच्चे। काफिर, काफिर की अगर बात करें तो काफिर का मतलब होता है बच्चे धर्म विरोधी। हाँ नहीं, जो मुस्लिम ना हो उसे काफिर, मतलब ये एक बड़ी आ, आ, मैं ये नहीं कहूंगा कि आपका लाइन गलत है, मैं ये नहीं कहूंगा अमित, लेकिन कहीं ना कहीं काफिर का मतलब ये नहीं होता है कि जो मुस्लिम ना हो। हाँ, इस परिभाषा को गढ़ा गया है, ये गढ़ा गया, बताया गया। वास्तविक तौर पर काफिर का मतलब होता है जो धर्म, और धर्म का मतलब यहाँ पर हिंदू मुसलमान से नहीं, बल्कि जब इसकी शुरुआत की गई इस्लाम धर्म की, वहां पर काफिर शब्द को जब बनाया गया तो इसका मतलब होता है, इसका मतलब है वो जो कि मानवीय धर्मों से अलग कार्य करे, मतलब होता नहीं इंसान के धर्म, किसी की मदद करना, सहायता करना, ठीक है, उनसे शब्द का जो निर्माण किया गया, जो भावनाएं थी वो भावनाएं ये थी। समय के साथ धीरे धीरे करके आगे चलकर इसको बदल दिया गया। हाँ ठीक है कि भाई जो इस्लाम नहीं धारण कर रहा वो काफिर हो गया, वास्तविक तौर पर ये सच नहीं है। ठीक है बेटा, लक्ष्य अब पहले एक जो चीज उठा रखा है उनको पूरा कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है ना बच्चे, अभी चूंकि इतिहास उठा लिया तो अब इसको हो जाने दो, फिर इसके बाद पॉलिटी भी उठाएंगे, ये मेरा प्रॉमिस है, हम लोग चर्चा करेंगे उसको लेकर, बिल्कुल परेशान मत होइएगा। अगला सवाल है, अथर्ववेद का अनुवाद किसने किया था? अथर्ववेद चार प्रकार के वेद है ना, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ठीक है ना। तो अब बात आती है, हाँ बात आती है अथर्ववेद का अनुवाद किसने किया? फैजी के द्वारा, गिजाली के द्वारा, इब्राहिम सरहिंदी के द्वारा या निजामुद्दीन के द्वारा? किसके द्वारा किया गया है अथर्ववेद का अनुवाद? फैजी, गिजाली, इब्राहिम सरहिंदी और निजामुद्दीन। बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों, very good very good, well done. खुश रहो बेटा, खुश रहो, पश पशिश बेटा खुश रहो। हाँ चलो भाई सवाल के जवाब की ओर चलते हैं। तो बच्चे, हाँ अरे आशीर्वाद दिया बेटा, खुश रहो, आगे बढ़ो, सुन नहीं पाए लग रहा है। चलो अब देखो, इस किताब का अथर्ववेद का अनुवाद किया गया है इब्राहिम सरहिंदी के द्वारा। इस किताब का अनुवाद किया गया है इब्राहिम सरहिंदी के द्वारा, ठीक है ना। और इस प्रकार की चीजें अगर आप मुगल काल में देखोगे तो ये बाकायदा, अगर आप अकबर के जमाने में देखेंगे तो अकबर जो है वो एक अनुवाद विभाग ही बना देता है। वो एक अनुवाद विभाग ही बनाएगा जिसमें कई सारे पुराने प्राचीन ग्रंथों का फारसी भाषा में अनुवाद किया जाएगा, ठीक है ना। तो उसी में से ये भी आता है। तो अथर्ववेद जो कि संस्कृत में लिखा गया चौथा वेद है, इसको इब्राहिम सरहिंदी के द्वारा अनुवादित किया जाएगा। अगला सवाल है, देखो ये वही सवाल है जो कुछ देर पहले पूछा था। पहले पूछा था हमने कि इस किताब के लेखक कौन है। यहां पर देखिए सवाल की थोड़ी भाषा बदल गई है। तजकिरात उल वाकियात, ये सवाल हम लोग पूछ चुके हैं, ठीक है। तजकिरात उल वाकियात की रचना किस बादशाह के आदेश पर किया गया था? तजकिरात उल वाकियात की रचना किस बादशाह के आदेश पर किया गया था? अगर याद होगा तो अभी कुछ देर पहले हम लोगों ने इसके बारे में बात किया था, जौहर के द्वारा लिखा गया था, है ना।
याद आया? अभी हम लोग पहले चर्चा कर रहे थे इसको लेकर। अब यहीं पर सवाल बन गया कि साहब इस किताब को किसके कहने पर लिखा गया था? बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो, अभी बहुत मुश्किल पांच मिनट पहले हम लोगों ने इस सवाल की चर्चा किया था, पांच मिनट भी नहीं हुआ होगा। हाँ बेटा, सरहिंदी अकबर के दरबार में भी थे, बिल्कुल बिल्कुल अकबर के दरबार में थे। चलो भाई, सवाल के जवाब की ओर चलते हैं। तो ध्यान रखिएगा, इस किताब को अकबर के समय में लिखा गया है, अकबर के कहने पर लिखा गया है। वो एक अलग बात है कि जौहर जिन्होंने इस किताब को लिखा था वो हुमायूं के नौकर थे, वो एक अलग विषय है। लेकिन अकबर के कहने पर बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं, जैसे हुमायूं नामा, जो कि अकबर की जो बुआ जी हैं, जिनको हम लोग गुलबदन बेगम के तौर पर जानते हैं, उनके द्वारा लिखा गया है, है ना। तो ताजिया तजका सॉरी तज़किरातुल वाकियात, इसको जौहर आफताब के द्वारा अकबर के कहने पर लिखा गया था। ठीक है, अकबर के कहने पर लिखा गया था। चलो भाई, अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल है, दौलत ए तारीख दौलत ए शेर शाही, तारीख ए दौलत ए शेर शाही ये किताब है जो कि शेर शाह के लिए लिखी गई थी। हाँ, जो कि शेर शाह के लिए लिखी गई थी। तो ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तारीख दौलत ए शेर शाही ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? आरबी बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है। चलो, हाँ बिल्कुल, देखो गलत हो गया कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सही कहा आपने। ठीक, इस सवाल का जवाब दीजिएगा, तारीख दौलत शेरशाही की रचना किसके द्वारा की गई है? चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश, वेल डन। चलिए हम लोग उत्तर की ओर चलते हैं, उत्तर की ओर चलते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, उत्तर है इस सवाल का जवाब हसन अली खां। ठीक, अच्छा अब आप लोग देखिए, मैंने अधिकांश लोगों में देखा, हाँ अधिकांश लोगों में देखा कि सब लोगों ने अब्बास खां सरवानी को निशान लगा दिया। देखिए अब्बास खां सरवानी की किताब का नाम था बेटा तारीख शेर शाही, तारीख ए शेर शाही, ये दो अलग अलग किताबें हैं बच्चे। तो सरवानी ने जो किताब लिखी है उसका नाम तारीख शेर शाही है, जबकि ये किताब तारीख दौलत शेर शाही है, जिसको हसन अली खां के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, हाँ, जिसको हसन अली खां के द्वारा लिखा गया है। ठीक, फारसी भाषा में लिखा गया और शेर शाह के बारे में इसमें काफी कुछ लिखा गया है।
ठीक है, ध्यान रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं, गलत हो गया कोई दिक्कत नहीं है। तो तारीख शेर शाही वो किताब अलग है, तारीख दौलत शेर शाही ये किताब अलग है। तो किताब अलग है और किताब के लेखक भी अलग हैं, ठीक है ना। हाँ चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, वो मैं समझ गया। देखो उधर तारीख दिखाई पड़ा, उधर शेरशाह दिखाई पड़ा और सबसे नीचे सरवानी दिख गया। और अधिकांश तौर पर हम लोग अब्बास खां सरवानी को ही पढ़ते हैं और वो लिखा रहता तारीख शेरशाही। यहां पर भी वही रहा, तारीख ए, बीच की चीजें हटाओ, शेरशाही देख लिया और कर गए। हाँ बिल्कुल सही, नाम मिलता जुलता है ना, इसीलिए हो गया कंफ्यूजन, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इस कंफ्यूजन को ही दूर करना उद्देश्य है ताकि हम एग्जामिनेशन हॉल में जब पहुंचे तो वहां पर कंफ्यूज ना हो, गलती वहां पर ना हो। यहां पर गलती की पूरी गुंजाइश है, उसके लिए किसी प्रकार की कोई सजा भी नहीं है। चलो भाई अगला सवाल, तोहफाए तोहफाए शेर शाही। वैसे अगर थोड़ा सा मैं यहाँ पर ठीक कर दूं तो ये ये जो ए शब्द दोबारा लग गया इसको हल्का सा मिटा दे। तोहफा ए अकबर शाही, तोहफा ए अकबर शाही ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तोहफा ए अकबर शाही ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? सुजान राय खत्री, ख्वांदमीर, हाशिम खां या अब्बास खां? तोहफा ए अकबर शाही इस किताब के लेखक का नाम बताइए। सुजान राय खत्री, ख्वांदमीर, हाशिम खां या अब्बास खां, ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? ठीक, चलो अब्बास खां का मैं नाम पूरा कर देता हूं। इनका जो पूरा नाम है बच्चे वो नाम है अब्बास खां सरवानी, ठीक है। हाँ, इनका पूरा नाम अब्बास खां सरवानी है, ठीक है। चलो अब हम लोग चलते हैं अपने सवाल के जवाब के ऊपर, सवाल का जवाब ढूंढ लेते हैं भाई। तो इस किताब के लेखक हैं बच्चे अब्बास खां, बिल्कुल सही, हाँ बिल्कुल सही, सरवानी साहब के ही द्वारा लिखा गया, लेकिन यह किताब अकबर के ज़माने में लिखी गई है। ये किताब अकबर के ज़माने में लिखी गई है, अकबर के कहने पर लिखी गई है। इसका मतलब साफ है कि अब्बास खां सरवानी शेर शाह सूरी के भी शासनकाल में रहे हैं और सरवानी साहब अकबर के भी ज़माने में रहे हैं, ठीक है ना। इन्होंने दोनों शासकों का, दोनों राजाओं का शासनकाल देखा हुआ है, ठीक है। तो सरवानी ने शेरशाह सूरी के लिए भी लिखा और आगे चलकर अकबर के लिए भी लिखा, जिसे तोहफा ए अकबर शाही के तौर पर जाना जाता है, ठीक। चलो भाई बहुत बढ़िया, अगला सवाल देख लेते हैं कि किस मुगल कालीन लेखक ने महाभारत से औरंगजेब का, महाभारत से लेकर औरंगजेब तक का इतिहास लिखा था?
किस मुगल कालीन लेखक ने महाभारत से औरंगजेब तक का इतिहास लिखा था? भीमसेन, सुजान राय, गंगादास, रूप गोस्वामी। भीमसेन, सुजान राय खत्री, गंगादास या रूप गोस्वामी, किसके द्वारा वो किताब, वो इतिहास लिखा गया जो महाभारत से लेकर औरंगजेब के जमाने तक चलता हुआ आपको दिखाई पड़ता है? ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। चलो अब हम लोग चलते हैं अपने सवाल के जवाब के ऊपर। अजीत बेटा नमस्ते। अब हम लोग चलते हैं अपने सवाल के जवाब के ऊपर। तो इस किताब के लेखक हैं बच्चे सुजान राय खत्री। पहले बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, बाद में बदल दिया, ठीक है ना। पहले एक सही जवाब दिया, बाद में बदल दिया, ठीक। तो इस किताब को लिखा है सुजान राय खत्री के द्वारा, जिन्होंने अपनी आ, किताब जो कि जिसमें महाभारत से लेकर औरंगजेब तक के समय का वर्णन किया गया, जिसे खुलासत उत तवारीख कहा जाता है, इसमें महाभारत के पांडवों से लेकर मुगल शासक औरंगजेब के समय तक का इतिहास लिखा हुआ है। अच्छा हाँ, बा नाम तो बहुत बात सही है, नाम थोड़े मुश्किल हैं, ठीक है, फारसी भाषा वाले नाम हैं। भाई देखो, जिस ये परंपरा है या परंपरा नहीं कहते हैं, एक प्रकार का आप देखोगे ये चलन होता है कि शासक जिस वर्ग से है तो लगभग लगभग उस प्रकार की भाषाओं का चलन हुआ करता है, ठीक। मध्यकालीन दौर में ये चीज दिखाई पड़ती है। चलो भाई, तो ध्यान रखिएगा, खुलासत उत तवारीख जो है, अरे ऐसा कुछ नहीं है भाई, बिहार का नाम थोड़ा डूब रहा है। हाँ चलो भाई, अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल है इकबाल नामा, एक किताब है, इसके लेखक कौन है? इकबाल नामा जो किताब है उसके लेखक कौन है? इकबाल नामा किताब के लेखक का नाम बताइए। निजामुद्दीन अहमद, मोहम्मद कजवीनी, मोतमिद खां या अब्बास खां? तो इकबाल नामा किताब के लेखक का नाम बताइए भाई। मोहम्मद निजामुद्दीन अहमद, मोहम्मद कजवीनी, मोतमिद खां या अब्बास खां?
चलो अब हम लोग चलते हैं बच्चे सवाल के जवाब की ओर। तो इस सवाल का जवाब है बच्चे मोतमिद खां। इस किताब को लिखने का काम किया गया है मोतमिद खां के द्वारा। ठीक है, तो मोतमिद खां के द्वारा इकबाल नामा लिखी गई है। ये किताब आपको तीन अलग अलग भाग, और भाग के लिए अगर फारसी भाषा का प्रयोग कर लूं तो उसे जिल्द कहा जाता है। भाग के लिए मैं ऊपर लिख देता हूं जिल्द, जिसे पाल्ट कहा जाता है, सॉरी, ठीक है, जिल्द कहा जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा मोतमिद खां के द्वारा इस किताब को लिखा गया। और मोतमिद खां के द्वारा एक किताब और लिखा गया है। अंकित बेटा नमस्ते। ठीक है, और उस किताब का नाम देखिए इस वक्त मैं ध्यान नहीं कर पा रहा हूं, एक और ध्यान नहीं आ रहा है, अगर याद आएगा तो बता दूंगा। ठीक है, तो फिलहाल ये किताब जो है मोतमिद खां के द्वारा लिखा गया है। चलो भाई अगले सवाल की ओर चलते हैं। हुमायूं के जीवन का आंखों देखा विवरण किसने लिखा था? प्रीति बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। हुमायूं का, हुमायूं के जीवन का आंखों देखा विवरण किसके द्वारा लिखा गया है? आंखों देखा विवरण मतलब उसके सामने जो कुछ हो रहा है। हाँ बिल्कुल सही पूजा, याद दिला दिया। तो जो कि जहांगीरी जो लिखी गई थी, जो कि जहांगीर की आत्मकथा है, उस किताब को भी पूरा करने का काम किया था मोतमिद खान ने। बहुत बढ़िया, थैंक यू। शाहजहां बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है। चलो भाई, तो हुमायूं के जीवन का आंखों देखा विवरण किसने लिखा? भीमसेन ने, अब्दुल वारिस ने, अब्दुल हमीद ने या ख्वांदमीर ने? किसके द्वारा लिखा गया है हुमायूं के जीवन काल का आंखों देखा विवरण? ठीक है, चलो हम भी भूल जाते हैं कभी कभी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं कविश, कोई दिक्कत नहीं, हम बताएंगे, बिल्कुल परेशान मत होना। ठीक है, यानी हुमायूं का जो समकालीन लेखक कह लो, जिसने हुमायूं के जीवन की घटनाओं को देखा है अपने सामने। यशी बेटा नमस्ते, हाँ कोई दिक्कत नहीं। तो वो लेखक का नाम है बच्चे ख्वांदमीर। ये फारस यानी ईरान के लेखक हुआ करते थे और इन्होंने हुमायूं के जीवन के बारे में अपनी किताब लिखी है जिसका नाम ही है कानून ए हुमायूं। ठीक है ना, उसमें उन्होंने पूरा पूरा लिखा हुआ था, हुमायूं के जीवन का पूरा वर्णन किया हुआ है। कानून ए हुमायूं या हुमायूनी करके भी कहा जाता है। ठीक है, तो वहां पर इसका आंखों देखा विवरण किया हुआ है। ठीक है, चलो बच्चों, तो आज के लिए फिर इतना ही रखते हैं। बहुत अच्छा प्रयास किया सभी लोगों ने, अच्छा आंसर किया, बहुत बढ़िया, शाबाश। ढेर सारी, फिर वही वाली बात है, ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा आपके लिए।
Best of luck. चौदह तारीख को आपका स्कॉलरशिप टेस्ट है, तो जिन्हों जिन्होंने ऑनलाइन क्लासरूम प्रोग्राम को ज्वाइन नहीं किया है वो लोग इस एग्जाम के माध्यम से कर सकते हैं और छूट भी प्राप्त कर सकते हैं। दस में से सात, बहुत बढ़िया, सेवेंटी परसेंट आपका आंसर है बेटा, और बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना। हाँ ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। इसी के साथ साथ आपका पंद्रह अगस्त को ध्यान में रखते हुए, अपने इंडिपेंडेंस डे को याद करते हुए अगर बात करते हैं अम्ल ए साहिल के लेखक एज, ऐसे तो याद नहीं है बेटा अमित, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है, हाँ मैं आपको बता दूंगा, ठीक, अम्ल ए साहिल के लेखक को मैं बता दूंगा। चलो, जिस पर आपको एक Call करना होगा, तो जो भी हम लोगों के ऑफर byjus exam prep आपको देगा UPPCS के एस्पिरेंट्स के लिए, है ना, वो आपको मिल जाएगा। एक बार आप सभी लोगों को फिर से रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं, ठीक है, ढेर सारी शुभकामनाएं रक्षाबंधन की आप सभी लोगों को। तो बहुत बढ़िया, आप टोल फ्री नंबर पर Call कर सकते हैं और आपको इसके बारे में जानकारी मिल सकती है। टोल फ्री नंबर अगर आप देखेंगे तो ये रहा टोल फ्री नंबर 9650052904, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। हाँ, ये क्लास, ये क्लास बेटा रोज होती है। रोज का मतलब मैं आपको बता दूं, ये क्लास मंडे से फ्राइडे यानी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे, शाम छह बजे होती है, ठीक है, ध्यान रखना। ये क्लास मंडे टू फ्राइडे शाम छह बजे होती है और रेगुलर बेसिस पर होती है, ठीक है बेटा, ठीक। चलो तो आज के लिए फिर इतना ही रखते हैं, आपसे फिर अब अगली मुलाकात हम लोग करेंगे और वहां पर इसके पार्ट टू को यानी कि mughal sahitya पार्ट टू पर चर्चा करेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, बेस्ट ऑफ लक।